शिष्टाचार के वे नियम जो आपको कहीं लिखे नहीं मिलेंगे, आइए जानते हैं। नंबर एक, हमेशा बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें और उनका आशीर्वाद लें। नंबर दो, किसी की आर्थिक स्थिति का मजाक ना उड़ाएं। किसी के रहन सहन, वस्त्र और रंग रूप का मजाक ना बनाएं। नंबर तीन, सबसे पहले लोगों को देखते ही उनका मुस्कुराहट के साथ झुककर उनका अभिवादन करें। नंबर चार, सामने वाले को बैठने के लिए कहें और फिर खुद बैठ जाएं। नंबर पाँच, उनके लिए चाय, पानी और नाश्ते का प्रबंध करें। नंबर छः, उनको रास्ते में आने में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई, इस बात को पूछें। नंबर सात, लगातार दो बार से अधिक किसी को कॉल ना करें। यदि वे आपकी कॉल नहीं उठाते हैं तो मान लें कि उनके पास आपसे बात करने से ज़्यादा कुछ महत्वपूर्ण है जिसे निपटाने पर वे स्वयं आपको कॉल करेंगे। नंबर आठ, वह धन उस व्यक्ति को उनके मांगने से पहले लौटाएं जो आपने उनसे उधार में लिया था। यह आपकी ईमानदारी और चरित्र को दर्शाता है। यही छाते, पेन या किसी और चीज़ के लिए भी लागू होता है। नंबर नौ, किसी भी मेन्यू पर महंगे पकवान का ऑर्डर ना करें जब कोई आपको लंच या डिनर पर आमंत्रित कर रहा हो। यदि संभव हो तो उन्हें अपने लिए भोजन उनकी अपनी पसंद का ऑर्डर करने के लिए कहें। नंबर दस, ओह तो आपने अभी तक शादी नहीं की है या क्या आपके बच्चे नहीं हैं जैसे अजीबो-गरीब सवाल नहीं पूछें। या आपने घर क्यों नहीं खरीदा या आप कार क्यों नहीं खरीदते। भगवान के लिए मत पूछिए, यह आपकी समस्या नहीं है। नंबर ग्यारह, अपने पीछे आने वाले व्यक्ति के लिए हमेशा दरवाज़ा खोलें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह लड़का है या लड़की, सीनियर है या जूनियर है। आप छोटे नहीं बन जाते अगर आप सार्वजनिक रूप से किसी के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं। नंबर बारह, यदि आप किसी दोस्त के साथ टैक्सी लेते हैं और वह अभी भुगतान करता है तो अगली बार भुगतान करने का प्रयास करें। नंबर तेरह, विभिन्न प्रकार के विचारों का सम्मान करें। याद रखें कि आपके लिए छः है जो आपके सामने आने वाले लोगों को नौ दिखाई देगा। इसके अलावा दूसरा विकल्प एक अच्छा विकल्प के लिए अच्छा है।
नंबर चौदह, लोगों से बात करने में कभी बाधा ना डालें। उन्हें भी बाधा डालने की अनुमति ना दें। जैसा कि वे कहते हैं, उन सभी को सुनें और उन सभी को फ़िल्टर करें। नंबर पंद्रह, यदि आप किसी को चिढ़ाते हैं और वे इसका आनंद नहीं लेते हैं तो इसे रोकें और फिर कभी ऐसा ना करें। यह किसी को और अच्छा करने के लिए प्रोत्साहित करता है और यह दर्शाता है कि आप उनकी कितनी सराहना करते हैं। नंबर सोलह, जब कोई आपकी मदद कर रहा हो तो धन्यवाद कहें। नंबर सत्रह, प्रशंसा सार्वजनिक रूप से करें और आलोचना निजी तौर पर करें। नंबर अठारह, किसी के वजन पर टिप्पणी करने का लगभग कभी कोई कारण नहीं है। बस आप शानदार दिखते हैं। यदि वे वजन कम करने के बारे में बात करना चाहते हैं तभी वे करेंगे। नंबर उन्नीस, जब कोई आपको अपने फ़ोन पर एक फ़ोटो दिखाता है तो बाएं या दाएं स्वाइप ना करें। आपको कभी नहीं पता कि आगे क्या है। नंबर बीस, यदि कोई सहकर्मी आपको बताता है कि उनके पास डॉक्टरों की नियुक्ति है तो यह ना पूछें कि ये क्यों है या क्या हुआ है। बस ये कहें कि मुझे आशा है कि आप ठीक हैं। अपनी व्यक्तिगत बीमारी बताने के लिए बाध्य कर उन्हें असहज स्थिति में ना डालें। यदि वे आपको बताना चाहेंगे तो वे आपके पूछने के बिना ही बताएंगे। नंबर इक्कीस, सीईओ के समान ही क्लीनर के साथ व्यवहार करें। कोई भी इस बात से प्रभावित नहीं होता है कि आप अपने से नीचे के लोगों के साथ कितना बुरा व्यवहार कर सकते हैं, लेकिन अगर आप उन्हें सम्मान के साथ मानते हैं तो लोग नोटिस करेंगे। नंबर बाईस, यदि कोई व्यक्ति आपसे बात कर रहा है तो आपके द्वारा उसके फ़ोन को घूरना अशिष्टता है। नंबर तेईस, जब तक कोई आपसे सलाह ना मांगे तब तक कभी भी सलाह ना दें। नंबर चौबीस, किसी नए व्यक्ति से मिलें, जब तक वे स्वयं इसके बारे में बात नहीं करना चाहते तब तक उनसे उनकी उम्र और वेतन ना पूछें। नंबर पच्चीस, आप सिर्फ अपने काम से मतलब रखें और बेकार या दूसरों के मामले में ना पड़ें जब तक तब तक आपसे कोई ऐसा करने के लिए ना कहे। नंबर छब्बीस, यदि आप किसी से सड़क पर बात कर रहे हैं तो अपने धूप के चश्मे को हटा दें। ये सम्मान की निशानी है। नेत्र संपर्क आपकी बातों से जितना ही महत्वपूर्ण है। नंबर सत्ताईस, गरीबों के बीच में कभी अपने धनी होने की बात ना करें। नंबर अट्ठाईस, कोई आपसे मिलने आया है तो आप मुस्कुरा कर उसका स्वागत करिए, किसी कारण से मूड अच्छा नहीं है तब भी।
नंबर उनतीस, पहले आप उसकी, उसके परिवार की कुशल क्षेम पूछें, अपने बारे में ही ना बताने बैठ जाएं। कोई समस्या है तो भी आते ही शुरू ना हो जाएं। नंबर तीस, आपके घर दो चार दिन रहने के लिए आए मेहमानों के लिए माहौल खुशगवार बनाए रखें, नहीं तो ऐसा लगेगा कि आपको उनका आना अच्छा नहीं लगा। मेहमानों को वह मस्ती में बीता समय ज़्यादा याद रहेगा, बजाय उन्हें खिलाए पकवानों के, आपकी शान शौकत के, और यही उन्हें आपके करीब भी ले आएगा। नंबर इकतीस, किसी ने आपको होटल या क्लब में भोजन पर आमंत्रित किया है तो आप स्वयं ही महंगे खाद्य पदार्थों का ऑर्डर ना करें। Thank you for watching.